उनका प्यार और फ़िक्र हमेशा मेरे साथ रहता है। भूषण ज्वेलर्स, अनमोल रिश्तों के लिए।
Jeevan Utsah News के सभी दर्शकों का एक बार फिर से स्वागत है। मैं रमेश शर्मा आज आपको फिर लेकर चल रहा हूं एक बहुत ही गहरे मुद्दे की तरफ। जैसा कि आप जानते हैं कि Jeevan Utsah News एक ऐसा चैनल जो आम आदमी की आवाज़, एक आम आदमी की समस्या, एक आम आदमी के अधिकारों, एक आम आदमी की जो रिक्वायरमेंट है उसको पूरा करने के लिए हमेशा तत्पर रहता है। मैं आपको ये बात बिल्कुल साफ सुथरे तरीके से बताना चाहता हूँ कि हमारा मोटिव कहीं किसी तरह से भी किसी नेता या किसी अधिकारी को खुश करने का नहीं है, और हम कभी चाहते भी नहीं है कि हम अपने कार्यों से या अपनी बात करने से उनको खुश करें। हम खुश करना चाहते हैं एक आम आदमी को, एक समस्या को, एक व्यक्ति को जो इस समाज में रहता है, सरकार की जो जिम्मेवारी है उनको पूरा करने की वो उम्मीद रखता है। मैं आपको लेकर चल रहा हूं आज मैरे से घोड़ीदबीरी रोड पर। आपको मैं ये जानकारी बताना चाहूँगा कि मैरे से घोड़ीदबीरी रोड पर Jeevan Utsah News द्वारा इतना ग्राउंड तक प्रयास किया गया था कि इस रोड पर जो खड्डे पड़े थे, इस रोड पर जिस तरह की हालत बनाई गई थी, उस पूरी बात को सरकार के सामने रखा था और बहुत ही उच्च स्तर पर इसकी जांच होने के बाद इस रोड को जो है वो बहुत अच्छे तरीके से बनाया गया है। उसके बाद में इसके ऊपर टायरिंग करने के बाद में ये बहुत ही सराहनीय कार्य हुआ। लेकिन इस सराहनीय कार्य के साथ साथ में मैं अब आपको उसी बात के बीच में लेकर आना चाहता हूं, पीडब्ल्यूडी विभाग बड़सर की ऐसी लापरवाहियों की तरफ, ऐसी सोच की तरफ जो भविष्य की तरफ नहीं जाती है। आप सोच रहे होंगे बहुत दिनों बाद पीडब्ल्यूडी का नंबर आया है। साहब नंबर इसलिए आया है क्योंकि हमारे सामने कमी आई है, और कमी आएगी तो आपका नंबर आएगा। मैं आपको दिखाने जा रहा हूं, इस जगह पर मैं खड़ा हूं, मेरे सहयोगी दिखाएंगे, ये स्कूल है सिबा पब्लिक स्कूल, इसके गेट। हालांकि आजकल स्कूल छुट्टियों पे है, कोरोना महामारी के चलते काफ़ी लंबे समय से बंद है। इस जगह पर मैं जहां अभी खड़ा हूं, ये जगह मैं आपको दिखा रहा हूं, ये तीखा मोड़ है यहाँ पर। और देखिए अभी इस रोड का अपग्रेडेशन हुआ है। मुझे एक चीज़ बताइए आप, मैं पीडब्ल्यूडी विभाग से ये पूछना चाहूँगा कि साहब आप जब किसी चीज़ को अपग्रेड करते हैं इसका मतलब क्या होता है? आप जानकारी रखते हैं इसकी? अपग्रेड का मतलब ये होता है कि उसके अंदर किसी तरह की भी अगर कोई कमी है तो उस कमी को ठीक किया जाए और भविष्य में ऐसी कोई समस्या ना आए जिसकी वजह से कोई हादसे हो सके। मैं इस स्कूल के सामने खड़ा हूं और ये रोड इतना व्यस्त है, मैं आपको दिखाना चाहूँगा। अभी अपग्रेडेशन किया है यहाँ पर, जब इन्होंने अपग्रेड किया है, हर जगह नालियाँ बनाई ही, पुलियाँ बनाई हैं, हर जगह समस्या डंगे लगवाए थे। तो ये जो जगह आप देख रहे हैं, देखिए, इतना खतरनाक पॉइंट है ये, मेरे सहयोगी वहाँ से होते हुए दिखाएँगे। इतना खतरनाक पॉइंट है ये, इस पॉइंट पे नीचे दिखाएँगे मेरे सहयोगी जगह को। इस जगह पर देखिए, ये मोड़ है तीखा मोड़, सामने से गाड़ी आती है, इधर से गाड़ी आती है, और ये ऐसी जगह है ना यहाँ पर किस तरह का कोई डंगा लगाया है, ना कोई पुलिया बनाई है, पानी पूरा ऐसे का ऐसे बहता है। तो मैं अभी गाड़ियाँ दिखाऊंगा आपके सामने, गाड़ियाँ निकलेंगी, मेरे सहयोगी दिखाते रहेंगे। ये देखिए गाड़ियाँ जा रही हैं। अब आप देखिए इतनी छोटी सी जगह में तीखे मोड़ पे क्या यहाँ पर एक डंगा नहीं लगना चाहिए था, रिटेनिंग वॉल नहीं लगनी चाहिए थी, या जब नाला है यहाँ पर तो क्या यहाँ पुलिया नहीं लगनी चाहिए थी? ये पीडब्ल्यूडी विभाग ने जब अपग्रेडेशन किया रोड का तो क्यों इस बात को ध्यान में नहीं रखा? आखिर क्या क्या वजह है कि पीडब्ल्यूडी विभाग के जो जेईज हैं, जो प्लान बनाने वाले लोग हैं, क्या वो रोड पे नहीं आते हैं? क्या वो मौके पे नहीं निकलते हैं? क्या वो ये बात नहीं देखते हैं कि कहाँ पर किस चीज़ की रिक्वायरमेंट है? मैं आपको अगर यहाँ पर ये दिखा रहा हूँ तो इस बात को कोई भी आदमी देख के बता सकता है कि ये जगह पिछले एक साल से, डेढ़ साल से इसी तरह से है। मैं इसका इंतज़ार कर रहा था कि शायद या तो ठेकेदार को काम दिया हो, भूल गया हो, या शायद कोई काम बाद में रहा हो, लेकिन पिछले डेढ़ साल से जब ये रोड अपग्रेड भी हो गया, इसका अभी घोड़ीदबीर तक पूरा नहीं भी हुआ है, लेकिन यहाँ पर अभी ठेकेदार ने यहाँ पर अगर पुलिया लगाने के लिए दी गई थी तो क्यों नहीं लगाई? और अगर ठेकेदार को नहीं दी गई थी तो मुझे शर्म आती है पीडब्ल्यूडी विभाग के ऊपर। और देखिए, मेरी बात आपको बुरी ज़रूर लगती है, मुझे पता है, पर मैं चाहता हूँ कि आपको बुरी लगे, क्योंकि मुझे इसको कोई परवाह नहीं है। ना मैं विभाग की एडवर्टीज़मेंट के लिए काम करता हूँ, ना भगवान की दया से मैं उन ठेकेदारों के लिए काम करता हूँ जो ये कहते हैं कि हम हमारी रहमो करम पे पत्रकार पलते हैं। मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि अगर हम पलते हैं तो केवल जनता के विश्वास पे पलते हैं, और आपको इस बात को ज़रूर रखना पड़ेगा कि ऐसी जगहों पर अगर कोई हादसा हो जाता है, कोई व्यक्ति का एक्सीडेंट होने के बाद में अगर उसकी मृत्यु हो जाती है तो उसका जिम्मेवार कौन होगा? पीडब्ल्यूडी विभाग के अधिकारी इन बातों को क्यों नहीं समझते हैं कि रोड की सेफ्टीज़ को लेकर जो नॉर्म्स हैं उनको पूर्ण किया जाए, क्योंकि यहाँ पर कोई मजाक नहीं चल रहा है, यहाँ पर केवल खाना पूर्ति नहीं हो रही है, यहाँ पर Jeevan Utsah है। यहाँ पर ये मिट्टी डालकर साइडों में जो आप दिखाना चाहते हैं, ये देखिए, ये ये मिट्टियाँ डालकर, ये ये मिट्टी डालकर क्या साबित करना चाहते हैं आप कि हम काम कर रहे हैं? जब आपके सामने ये जगह दिख रही है, इस जगह पर आपको कोई ना कोई पुलिया बनानी चाहिए, कोई डंगा लगाना चाहिए, ताकि यहाँ पर कोई एक्सीडेंट ना हो और लोगों को सेफ्टी भी होनी चाहिए, रोड भी चौड़ा हो जाएगा। तो देखिए, डिस्प्यूट क्या है, मुझे इससे फ़र्क नहीं पड़ता है। आपको ज़मीन का डिस्प्यूट है, आपकी संग, संज्ञान में नहीं आया, या आपने करना नहीं चाहा, या आपने काम दिया था किया नहीं, मुझे पता नहीं। मुझे मतलब ये है कि आप लोगों की सुविधाओं के लिए अपॉइंट किए गए हैं और आपकी जिम्मेवारी बनती है कि आप इसको ध्यान से देखें। मैं आपसे फिर एक बार निवेदन कर रहा हूं, पीडब्ल्यूडी विभाग बड़सर के साहब, आप अपनी कार्यशैली को सुधार लाइए।
कहीं ऐसा ना हो कि आपके बारे में बार बार हमें एक ही बात बोलनी पड़े कि ये डिपार्टमेंट केवल पैसा लगाना जानता है, कहाँ लगाना है, कैसे लगाना है, इसका इसको कोई मतलब नहीं है। Jeevan Utsah News के साथ आप बने रहें इसी तरह से। और अगर आपके आसपास भी कोई इस तरह की समस्या आपको लगती है कि आपको लगती है कि वो प्रशासन अधिकारी नहीं सुन रहे हैं, तो आप हमें बताइए, हम कोशिश करेंगे वहाँ तक अपनी बात पहुँचाएंगे। और Jeevan Utsah News का ये प्रयास हमेशा आपके साथ है। इस तरह की लापरवाहियाँ हम कतई बर्दाश्त नहीं करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आप।